तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मोबाइल से कैसे जो है पोस्ट लिखना है, कैसे जो है Title लिखना है, कैसे सर्च डिस्क्रिप्शन लिखना है और कैसे जो है एडसेंस का अप्रूवल लेना है। इस वीडियो में इसी का जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आज मैं आपको मोबाइल से पोस्ट लिखने का तरीका बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो है दो चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा आपको, ठीक है। पहला तो आपको जो है ब्लॉगर का जो ऐप होगा उसको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वाला जो ऐप है ब्लॉगर का ऐप है, तो इसी के अंदर मैं जो है पोस्ट लिख के मैं आपको बताऊंगा। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक। अगर वीडियो सही लगे तो कर देना इस वीडियो को लाइक। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या कि यहाँ पे जो ये ब्लॉगर का ऐप है इसको ओपन करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मेरा जो हार्ट टचिंग हिंदी लाइन का जो वेबसाइट है वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इसमें जो है आप जीमेल आईडी से लॉगिन हो सकते हो। जिस जीमेल आईडी पे आपका जो ब्लॉगर बना होगा उसी जीमेल आईडी से यहाँ पे जो है लॉगिन होना। यहाँ पे जो है मैं लॉगिन हो चुका हूँ, ठीक है। तो आप भी लॉगिन हो जाना। तो उस पर जितना भी पोस्ट होगा वो सारा यहाँ पे दिखेगा, या नहीं तो न्यू पोस्ट कैसे लिखना है वो भी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सारा पोस्ट है यहाँ पे, ठीक है। बाकी ये सब जो है लैपटॉप से मैं लिखता हूँ। तो यहाँ पे जो है आज मैं मोबाइल से आपको लिख के बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो है करना क्या है कि सिंपल सा है, यहाँ पे जो है इस आइकॉन पे आपको क्लिक कर देना है, पेंसिल के आइकॉन पे। और यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है Title देना है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे स्टार्ट क्रिएटिंग your post पे क्लिक करके आप पोस्ट लिख सकते हो। उसके बाद लेबल दे सकते हो। तो चलिए यहाँ पे जो है कैसे लिखना है, इसके लिए जो है हमें करना क्या होगा कि इसमें लिखना पड़ेगा, लेकिन हम जो है पहले ही से लिख रखे हैं तो वो दिखेगा कहाँ पे, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसको करेंगे हम बैक। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या कि कीप नोट को ओपन करेंगे, ठीक है। ये जो है कीप नोट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं जो है पहले ही से लिख के रखा हूँ, ठीक है। ये सब जो है क्या है कि सर्च डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। और इसी के अंदर में जो है Title भी मिल जाता है। इसके अंदर में जो है आप लिख के सेव कर सकते हो, बाद में जो है आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। इसके अंदर में जो है आप फोटो को भी रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख जाता है फोटो। उसके बाद जो है यहाँ पे चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि मैं इसके अंदर में पोस्ट लिख के रखा हूँ, ये वाला पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ से करूँगा क्या कि डायरेक्ट जो है हम कॉपी करके पेस्ट करेंगे। तो ये चीज़ बिल्कुल लीगल है, इससे जो है एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा, ठीक है। इसके अंदर में अगर आप लिख के रखते हो और बाद में चल के जो है कॉपी करके पेस्ट करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से जो है मैं ब्लॉगर पे काम करता हूँ और आपको भी जो है यही तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो है आपका लिखा हुआ होता है, कहीं से आप कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट तो नहीं ना किए हो भाई, एक एक वर्ड करके आप लिखे हो ना, तो आपको जो है गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी मिलेगा और आपका ब्लॉगर तेज़ी से चलेगा भी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमने क्या किया कि लिख के रखा है, देख सकते हो कि छः पोस्ट करता हूँ अपने ब्लॉगर के अंदर में, तो छः पोस्ट जो है मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ, ठीक है। बाद में चल के जो है मुझे करना क्या पड़ता है कि एक ही बार में जो है पोस्ट मैं कर देता हूँ, ठीक है। यानी अलग अलग करके मैं छः पोस्ट डाल देता हूँ ब्लॉगर के अंदर में। बाकी आप लोगों को भी पता हो या ना हो, लेकिन मेरा जो है तीन वेबसाइट है, एक यूट्यूब चैनल है, तो मैं कैसे काम कर लेता हूँ, ठीक है। चार चार जो है साइड पे मैं कैसे काम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जो है ये गूगल कीप नोट का ही कमाल है जो कि मैं कर लेता हूँ, ठीक है। जब मेरे पास खाली टाइम रहता है तो मैं लिख के रख लेता हूँ, बाद में चल के जो है एक ही बार मैं क्या करता हूँ कि यूट्यूब चैनल पे भी वीडियो अपलोड कर देता हूँ, यहीं पे जो है सर्च डिस्क्रिप्शन जो है लिख के रखता हूँ, ठीक है। यहीं पे जो है टाइटल भी लिख के रखता हूँ, यूट्यूब के लिए भी जो है सारा कुछ इसी पे लिख के रखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे से चलिए मैं करूँगा क्या कि यहाँ पे से जो है एक पोस्ट को करूँगा क्या कि पब्लिश करूँगा। तो यहाँ पे चलिए ये जो है महाकाल स्टेटस है, ठीक है। तो हम करेंगे क्या कि इतना जो है कॉपी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या कि कॉपी पे क्लिक करेंगे। कॉपी करने के बाद जो है अब हमें करना क्या है कि यहाँ जो है पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर देना है। पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए यहाँ पे जो है स्टार्ट क्रिएटिंग your post पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है हमने जो कॉपी किया है उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि पेस्ट हमने कर दिया है, ठीक है। अब पेस्ट होने के बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पर जो है आपको टाइटल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे टाइटल हम किस प्रकार से देंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जो है टाइटल हम देंगे ना शिकवा तकदीर से ना शिकायत अच्छी, ठीक है। इतना हम कॉपी करेंगे, ठीक है। इसी में जो होता है क्या कि टाइटल होता है, ठीक है। यहीं से जो है हम टाइटल को पेस्ट करेंगे टाइटल में। बाकी यहाँ पे जो है करेंगे क्या कि यहाँ पे जो है फ़ोटो को अपलोड करेंगे। तो नीचे आपको दिख जाता है इतना सारा ऑप्शन, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फ़ोटो का जो आइकॉन है उस पर भी क्लिक कर सकते हो। बाकी इसको अगर बोल्ट करना है तो आप क्या कर सकते हो कि बोल्ट कर सकते हो। तो सभी को करना क्या होगा कि सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे जो है सेलेक्ट ऑल कर लेना और उसके बाद जो है यहाँ बोल्ट है इस पर क्लिक कर देना, बोल्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है फ़ोटो अपलोड करना है, ठीक है। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए आप एंटर दबा के नीचे की ओर कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है नीचे फ़ोटो का आइकॉन है इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ अलाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद होता क्या है कि जो भी आपका फ़ोटो होगा जहाँ पे भी उसको यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। तो ये वाला जो है फ़ोटो है, तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि फ़ोटो आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से जो है आप आके और यहाँ पे जो है पोस्ट को लिख सकते हो। और उसके बाद जो है यहाँ पे अगर आपको कोई भी लिंक अटैच करना है, कुछ भी करना है, ठीक है, यहाँ पे सारा ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे जो है मैं शायरी लिखता हूँ, स्टेटस लिखता हूँ। तो यहाँ पे जो है चार लाइन लिखना पड़ता है और उसके बाद फ़ोटो अपलोड करना पड़ता है। और उसके बाद यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे जो है क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे हमने जो टाइटल को कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक। तो ये टाइटल बन गया, ठीक। अब यहाँ पे जो है हमें करना क्या है कि नीचे जो है लेबल का ऑप्शन है, तो लेबल पे हम क्लिक करेंगे। अब लेबल पे क्लिक करने के बाद जैसे कि ये जो है मेरा क्या है कि महाकाल स्टेटस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे महाकाल स्टेटस।
तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि महाकाल स्टेटस हमने लिख दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे ऊपर में देख रहे हो कि Title भी मैंने दे दिया, यहाँ पे जो है हमने पोस्ट को भी लिख दिया और उसके बाद जो है नीचे जो है लेबल भी हमने दे दिया है महाकाल स्टेटस। अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी लिख सकते हो महाकाल स्टेटस, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ, Title के बाद भी लिख सकते हो, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने लिख दिया, ठीक है। अब करना क्या है इसमें कि यहाँ पे जो है क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जो है पब्लिश करना है, ठीक है। यहाँ पे जो है फिर पब्लिश पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो ये जो है पब्लिश हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि पब्लिश हो रहा है। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से आप जो है पब्लिश कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो पहला वाला पोस्ट है ये जो है पब्लिश हो चुका है, ठीक है। तो अब मैं करूँगा क्या कि यहाँ पे जो है क्लिक करके और यहाँ से जो है व्यू ब्लॉग पे हम क्लिक करेंगे। व्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो पहला वाला है ये पोस्ट यही मैंने लिखा है, ठीक है। बाकी इस पे आप देख सकते हो कि ऐड भी दिखता है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है मैं पोस्ट लिखता हूँ और इसी तरीके से जो है मैंने Google Adsense का अप्रूवल लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी अगर आपके पास मोबाइल है तो आप जो है इसी तरीके से पोस्ट लिख के और जो है आप ब्लॉगर से अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। बाकी और कोई बात नहीं है, यहाँ से जो है अगर आप पोस्ट को लिखते हो तो आपका पोस्ट जो है वायरल भी होगा। बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो ब्लॉगर के अंदर में बहुत ही सारा ऑप्शन है, इसके अंदर में आप जो है जब यूज करोगे इसको तो आप जो है धीरे धीरे आप सीख जाओगे, ठीक है। बाकी एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो ये कीप नोट है, ठीक है, इसका लिंक जो है नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ब्लॉगर ऐप का भी जो है लिंक आपको नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। ये जो कीप नोट है ना बहुत ही कमाल का है। इसके अंदर में जो है पहली मैं करता क्या हूँ कि सर्च डिस्क्रिप्शन लिख लेता हूँ, Title लिख लेता हूँ, जो भी कुछ लिखना रहता है वो लिखता हूँ और बाद में चल के जो है मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और ब्लॉगर पर जाके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। दो मिनट के अंदर में मेरा छः पोस्ट जो है पब्लिश हो जाता है, ठीक है। इसी तरीके से जो है मेरा और भी ब्लॉग है उस पर भी काम करता हूँ। तो यहाँ पे जो है सबसे बड़ा जो योगदान है google keep note का है, ठीक है, मेरे लिए। बाकी अगर आप भी यूज करना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है google keep note का जो है आपको ऐप मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो चलिए यही जानकारी देना था आपको। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो ब्लॉगर से रिलेटेड अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।